Hello everyone, good morning to all. आज के लेक्चर में past perfect tense एक बार फिर से, क्योंकि पिछला जो वीडियो था वह past perfect tense जिसमें सिर्फ एक कार्य का बोध होता था। आज जो लेक्चर होगा जिसमें दो कार्यों का बोध होना पाया जाता है। भूतकाल में जब दो कार्य समाप्त होते हैं उस वाक्य में दो क्लाजेस होते हैं। जो कार्य पहले होता है उसकी अंग्रेजी हम past perfect tense के नियम से बनाते हैं और जो कार्य बाद में होता है उसकी अंग्रेजी हम पास्ट इंडेफिनिट टेंस के अनुसार बनाते हैं। आइए देखते हैं। सबसे पहले affirmative sentence. Affirmative sentence format देखिए। सबसे पहले ये देखना है कि जिस वाक्य में पूर्व या पहले शब्द आए, अर्थात जिसकी अंग्रेजी हम बिफोर बोलते हैं, बिफोर आए तो सब बिफोर के पहले past perfect tense का, past perfect tense के नियम का प्रयोग करेंगे और बिफोर के बाद पास्ट इंडेफिनिट टेंस के नियम का प्रयोग करेंगे। और इसको थोड़ा सा ब्रॉड कॉन्सेप्ट में चलते हैं तो सब्जेक्ट हैड प्लस मुख्य क्रिया का थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, फिर बिफोर सब्जेक्ट मुख्य क्रिया का सेकेंड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। बात समाप्त अभी नहीं हुआ। अभी कह रहा है कि वह तो पूर्व या पहले था, लेकिन कह रहा है कि यदि बाद या पश्चात शब्द आए तो क्या करेंगे। उसके लिए कह रहा है बाद या पश्चात की अंग्रेजी आफ्टर होता है, तो कह रहा है कि अगर हम आफ्टर का प्रयोग करते हैं तो उसके पहले हम पास्ट इंडेफिनिट टेंस, इसके पहले वाले में जैसे उल्टा हो रहा है, यानी पास्ट इंडेफिनिट टेंस बाद में past perfect tense का प्रयोग करते हैं। और थोड़ा सा ब्रॉड कॉन्सेप्ट में जाएंगे तो सब्जेक्ट प्लस मुख्य क्रिया का second form plus object plus after, फिर सब्जेक्ट हैड प्लस मुख्य क्रिया का थर्ड फॉर्म ऑब्जेक्ट होता है। क्लियर? चलिए आप इसको एक एग्जाम्पल के माध्यम से समझिए। एग्जाम्पल कह रहा है कि प्रधानाचार्य के आने के पूर्व चपरासी घंटी बजा चुका था। अभी प्रधानाचार्य आई नहीं थी, उसके पहले ही चपरासी घंटी बजा चुका था। काम पूरा कौन हुआ पहले? तो घंटी बजा चुका था। तो हो जाएगा the peon had rung the bell, rung, ring, rang, rung the bell before, उसके बाद पास्ट इंडेफिनिट का प्रयोग करेंगे, the principal came, the principal came. दूसरा एग्जाम्पल देखिए, दूसरा एग्जाम्पल दूसरे वाले रूल से है जिसमें बाद या पश्चात शब्द आया है। नाश्ता करने के बाद पिताजी ने कार्यालय का कार्य पूरा किया, यानी the father completed the office work. देखिए नाश्ता करने के बाद, नाश्ता करने के बाद the father completed the office work after he had taken breakfast, after he had taken breakfast. यानी मैंने बोला था ना कि अगर जिसमें बाद शब्द आएगा सबसे पहले उसमें पास्ट इंडेफिनिट का प्रयोग करेंगे और बाद फिर आफ्टर, बाद के लिए आफ्टर, फिर बाद में आपका past perfect अर्थात he had मुख्य जगह third form plus object. Clear है? एक एग्जाम्पल और देखते हैं। इन दोनों के अलावा कभी-कभी हमारे सेंटेंस में वेन से भी वाक्य आते हैं, इसलिए कंफ्यूजन मत होइएगा, कंफ्यूजन मत पालिएगा। देखिए, जब हम घर से बाहर निकले तब मेहमान आ गए थे, यानी the guests had come when we came out of the house. समझ में आया? इस चीज़ को मैं बारंबार क्यों कह रहा हूँ, आप लोग ध्यान रखिएगा। फिल इन द ब्लैंक्स आता है, कंप्लीट सेंटेंस आता है। कंप्लीशन में आप देखे होंगे, स्पेशली अगर मैं बात टेंथ की करूँ तो उसमें दो नंबर का आता है सेंटेंस कंप्लीशन, यानी एक हिस्सा। अब देखिए एक हिस्सा दिया रहता है, अगर the guest had come when यहाँ तक दे दिया जाए, उसके बाद कौन सा टेंस आप भरना है आपको ध्यान रखना पड़ेगा, और यह चीज़ आप past perfect tense से ही समझ पाएंगे। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं आगे, निगेटिव सेंटेंस में देखते हैं। निगेटिव सेंटेंस भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आज के, अ, इस सेंटेंस में, अ, टेंस में सिर्फ हम affirmative और नेगेटिव को ही लेकर के आए हैं। देखिए निगेटिव सेंटेंस में पूर्व या पहले आ जाए तो क्या करेंगे। जब पूर्व या पहले में आपको पता है कि अगर बिफोर के पहले हम past perfect का प्रयोग करते हैं तो past perfect में हमारा हेल्पिंग वर्ब had है, उसके बाद नॉट का प्रयोग कर देंगे, मुख्य क्रिया का थर्ड फॉर्म ऑब्जेक्ट, और बिफोर सब्जेक्ट मुख्य क्रिया का सेकेंड फॉर्म ऑब्जेक्ट पहले की तरह ही रहेगा, कोई परिवर्तन नहीं होगा।
बाद या पश्चात शब्द आता है तो उसके पहले हम आपको बता दें कि हम पास्ट इंडेफिनिट का प्रयोग करते हैं, उसके बाद पास्ट परफेक्ट का, इसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा, इसमें परिवर्तन हो रहा है। यानी मुख्य क्रिया का जहाँ सेकेंड फॉर्म का हम प्रयोग करते थे अफर्मेटिव में, अब हम मुख्य क्रिया का फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग करेंगे क्योंकि हमारा सहायक क्रिया did का प्रयोग किया जा रहा है। यानी सब्जेक्ट did not, मुख्य क्रिया का फर्स्ट फॉर्म, ऑब्जेक्ट आफ्टर, उसके बाद आपका पास्ट परफेक्ट वाला हिस्सा। आइए समझते हैं एग्जाम्पल के माध्यम से। घंटी बजने से पूर्व प्रधानाचार्य विद्यालय में प्रवेश नहीं कर चुके थे। घंटी बजने से पूर्व प्रधानाचार्य विद्यालय में प्रवेश नहीं कर चुके थे, अर्थात द प्रिंसिपल हैड not, देखिए सिंपल सा है, नहीं कर चुके थे, entered the school before the bell rang. Clear है? अरे भाई पूर्व शब्द आया है तो सबसे पहले पास्ट परफेक्ट, बाद में पास्ट इंडेफिनिट। लेकिन बात यहाँ नहीं खत्म होता है, बात यहाँ खत्म होगा जब हम फुल्ली समझ जाएं। तुम्हारे जाने के बाद, बाद शब्द आ गया, उन्होंने हमसे बात नहीं की थी या नहीं की, उन्होंने हमसे बात नहीं की तुम्हारे जाने के बाद। बाद शब्द आया तो सबसे पहले पास्ट इंडेफिनिट, यानी they did not talk to us, they did not talk to us after you had gone, you had gone. Clear है? आइए नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। अध्यापक के जाने के बाद बच्चों ने शोर नहीं मचाया था। जाने के बाद, अब देखिए बच्चों ने शोर नहीं मचाया था, यानी the children did not make a noise, after शब्द आया है तो बाद में past perfect, the teacher had come, the teacher had come. Okay, यह था पास्ट परफेक्ट टेंस में जो हमने आज आपको अफर्मेटिव और निगेटिव सेंटेंस पढ़ाया। इंट्रोगेटिव एक छोटा सा वीडियो लेकर के हम आएंगे जो बे मतलब आप समझ सकते हैं कि इंट्रोगेटिव जो है क्या से शुरू होता है और जब प्रश्नवाचक वाक्य बीच में आए तब कैसे बनाएंगे, दोनों की एक विधिवत छोटा सा वीडियो लेकर के आएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और, और कुछ नहीं। Okay, thank you.